नमस्कार मित्रों, मैं पंडित अखिल शुक्ल, एशिया फॉरेस्ट। ये आपको जो सामने ये बेल है, ये महाशतावरी की बेल है। एक मैंने शतावरी दिखाई थी आपको, ये महाशतावरी की बेल है। इस समय ये फूली है, बाकी शतावरी नहीं फूली है अभी। ये महाशतावरी फूली, इसमें लंबी लंबी मोटी जड़ें निकलेंगी। ये मित्रों इसका कंद या जड़ इसको निकाल लेते हैं अच्छी मोटी, और इसको धो के साफ़ कर लेते हैं मिट्टी विट्टी, और फिर इसको बीच में से फाड़ के छोटे टुकड़े कर करके सुखा लेते हैं। ये महाशतावरी आँख के लिए बहुत अच्छी दवा है। आँख रोग, बच्चों का दिमाग, बच्चों को स्फूर्तिवान, शक्तिवान, ये प्राकृतिक टॉनिक है। ये देखिए इस समय फूल गए, इसमें कांटे भी बड़े बड़े लगे हुए हैं। ये देखिए, ये इसके कांटे बड़े रहेंगे और उस शतावरी के कांटे छोटे रहेंगे। इनके फूलने का भी समय अलग अलग है। ये अभी फूली है, ये इस तरह से ये ज़मीन में से ऐसे निकलती है। देखिए ये ये महाशतावरी, ये बहुत काम की बहुत बढ़िया चीज़ है मित्रों। ये बहुत बढ़िया प्राकृतिक टॉनिक भी है ये। इसके नीचे जो कंद निकलते हैं, शक्तिवान, स्फूर्तिवान, दिमाग की ऊर्जा, शरीर की जितना नर्वस सिस्टम है उसको ठीक करना। शतावरी का मतलब होता है शतायु देने वाली, आदमी की आयु को सौ वर्ष तक बढ़ाने वाली, ऐसा इसका विवरण है। तो इसको ये जंगल में होती है खूब, बगीचों में भी होती है, गमले में लगा लें आप इसको तो कंद हो जाता है। ये महाशतावरी का पौधा है, इसको देख लें, पहचान लें। आजकल जंगलों में भी कम होता जा रहा है क्योंकि लोग सब खोद काट के ले जाते हैं। इस तरह से इसकी बेल आएगी, ये लगी हुई है। इसको आदिवासी लोग जर्रा मतारी भी बोलते हैं और पोला और कर के दिन इसकी डंडी तोड़ के दोनों आग के बाजू में जला के इसका डमा दे देते हैं। तो ऐसा मानते हैं कि वर्ष भर किसी भी प्रकार का कोई बीमार, बीमारी या रोग या बुखार आदि नहीं आता। ये महाशतावरी का उपयोग करते हैं। ये देखिए, बहुत काम की औषधि है मित्रों ये। इसका पूरा पंचांग भी काम में आता है, चाहे तो इसका कंद ले लीजिए या पूरा पंचांग काम में ले लीजिए। जैसा कि इसका आपने शरीर देखा है, ऐसा बीच में से एक नर्वस सिस्टम गया हुआ है और चारों तरफ़ बाकी के जो नर्व फैली हुई नर्वस सिस्टम पे भी ये बहुत लाभकारी है मित्रों। तो यहाँ ये महाशतावरी का पौधा दिखा तो मैंने आपको। ये बहुत कम मिलता है मित्रों, बहुत कम देखने में आता है। शतावरी दूसरा तो दिख जाता है, पर ये महाशतावरी बड़ा मुश्किल से दिखता है। तो ये महाशतावरी को देखें, पहचान लें। आपको मिल जाए तो इसको लेके उपयोग करें। नमस्कार, मैं Pandit Akhil Shukla A C F forest.